हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar police Constable 2020 आज से फॉर्म डलाने शुरू हो चुका है। अगर आप एलिजिबल हैं तो ये फॉर्म ज़रूर भरिएगा और फॉर्म भरते समय इस बात को ध्यान में रखिएगा कि आपसे त्रुटि ना हो। त्रुटि अगर हो जाता है तो फिर उस फॉर्म को रद्द कीजिएगा और फिर नया फॉर्म भरिएगा, भले ही दोबारा आपका फ़ी क्यों नहीं लगे। इस बात को ध्यान में रखिएगा, अगर आप अभी के त्रुटि जो होता है अगर उसे इग्नोर कर देते हैं तो बाद में जाकर बहुत आपका दिक्कत होगा और आप कंपटीशन से बाहर भी हो सकते हैं। हम इस वीडियो में इसका Syllabus डिस्कस करने वाले हैं कि इसका Syllabus क्या है। Syllabus के साथ मैं ये भी बताऊंगा कि कहां से कितना question आता है। पूर्ण रूपेण मैं आपको Syllabus बताऊंगा और ये भी मैं बताऊंगा कि आपकी क्या Book List होना चाहिए, Book List आपकी क्या होना चाहिए, आपको कौन कौन से बुक पढ़ना चाहिए, लिमिटेड बुक पढ़ना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए और क्या नहीं पढ़ना चाहिए, ये भी आपको जानकारी होना चाहिए, तभी इतने कम समय में आप तैयारी कर सकते हैं। आपकी Cut Off कितना जा सकता है, पिछले बार की एग्ज़ाम और इससे पिछले बार की एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए मैं आपको बताऊंगा कि आपका Safe Score क्या होगा, ठीक, और आपका Study Plan क्या होना चाहिए। एक बार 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 लोग सवाल हमसे पूछ रहे हैं कि सर इस बार भी पेपर आउट हो ही जाएगा तो फॉर्म भरने से क्या फ़ायदा। अगर ये बात आपके दिमाग में है तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, ये आपके दिमाग से एकदम निकल जाएगा कि इस बार पेपर आउट होगा तो आप क्या कर सकते हैं, पेपर आउट ना हो इसके लिए आपको ही कुछ करना होगा, हमें करना होगा और हमारे जैसे और भी बहुत लोगों को करना होगा। और इसके लिए किस पर ज़्यादा हम लोग दबाव बनाएंगे ये भी बात मैं आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। चलिए सबसे पहले हम Syllabus देख लेते हैं। देखिए Syllabus देखने के लिए आपको सबसे पहले अपने Official website पर आना पड़ेगा। Official website का आपका नाम है Central Selection Board of Constable CSBC। जो भी जानकारी मिलेगा यहीं पर आपको ऑफिशियली मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जीरो पाँच दो हज़ार बीस के आपका जो नया भर्ती है यहाँ से फॉर्म डलाने शुरू हो चुका है और इस पर क्लिक करिएगा तो नया टैब खुलकर आ जाएगा जिसमें आप फॉर्म डाल सकते हैं। ठीक, दिसंबर तक इसका लास्ट डेट है। आप Syllabus इसका देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप Syllabus देख सकते हैं। Syllabus इस पर आपको क्लिक करना होगा, यहाँ पर मैं आपको क्लिक करता हूँ। ठीक, अब नीचे की तरफ आइएगा क्लिक कर कर तो ये वाला आपको खोलना होगा। ये वाला देखिए Syllabus यहाँ पर दिया हुआ है, Syllabus for constable in Bihar Police BMP SIRB और BSISB। ये जो है यही अब पिछले साल का भी भर्ती है जिसका फिजिकल होने वाला है अभी, और इसका भी वही Syllabus है सेम सेम, तो यही आपको Syllabus डाउनलोड करना होगा। इसको क्लिक कर दीजिए, क्लिक करते ही खुल जाएगा। इसे पीडीएफ में खोलते हैं और फिर मैं आपको बताता हूं कि आपको किस पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। ये नहीं कि Syllabus में आप बस डूब कर रह जाइए और ये लगने लगे कि अरे बाप रे इतना Syllabus ये तो पढ़ना है, पढ़ कैसे हम सकते हैं। यहाँ पर आप देखिएगा Syllabus का पाठ्यक्रम जीरो दो दो हज़ार उन्नीस के आधारित है, उसी पर मैं आपको दिखाऊंगा अभी ऑफिशियल आपको जो नोटिफिकेशन आया उसमें भी। और यहाँ पर आप देखिएगा जो लिखित परीक्षा होगा इसमें साफ साफ दिया है, हिंदी का आपका question आता है, अंग्रेजी का question, गणित का, इतिहास का, भूगोल का, राजनीतिक शास्त्र का, अर्थशास्त्र का, भौतिक विज्ञान का, रसायन विज्ञान का और जीव विज्ञान से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक, अब हिंदी के जो प्रश्न होते हैं ये ज़्यादातर ग्रामिकल, ग्रा, ग्रामर टाइप का question होते हैं और आपको जो राइटर हैं उनके पूछ दिया जाता है कि ये बुक किसके द्वारा लिखा गया है। बस आपको ये हिंदी का Syllabus देखकर घबराना नहीं है। ये कभी भी अभी एग्जाम हुआ है ऐसे ये नहीं है कि पूछ की रात से बीच में से क्वेश्चन निकाल कर पूछा गया है, ऐसे कभी नहीं किया गया है। आप बस ये याद जरूर कर लीजिएगा कि इसका जो पूस की रात किसके द्वारा लिखा गया है, उनके आपको राइटर का नाम को याद कर लेना है, गद्य में लिखा गया है कि पद में लिखा गया है, और उसका मेन कैरेक्टर बस इतना याद कर लीजिएगा। बाकी ज़्यादातर क्वेश्चन देखिएगा जो आपको सात से दस क्वेश्चन होते हैं जो वो आपको पूछे जाते हैं, कभी सात कभी आठ कभी दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं हिंदी का, जिसमें आपको एटी परसेंट से ऊपर हिंदी ग्रामर से क्वेश्चन रहते हैं, जिसका Syllabus मैं पहले भी खत्म करा चुका हूँ और फिर खत्म करा दूंगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। इसमें आपको क्या करना है कि जो जो इसके राइटर है उनका नाम देख लेना है, और देखिए पद खंड में भी नाम देख लेना है कि क्या उनके द्वारा लिखा गया है, बस ये आपका काम है और हिंदी आपका खत्म होता है। ठीक, देखिए ज़्यादा Syllabus देखने लगिएगा तो फिर इसमें ही आपको डूब जाइएगा और फिर कहिएगा कितना हार्ड Syllabus है, फिर आपकी तैयारी नहीं हो पाएगा। अब अंग्रेजी के देखकर आप बड़ा डर जाइएगा, अंग्रेजी के आपको पाँच से सात क्वेश्चन आते हैं, ठीक, तो इस पर ज़्यादा समय आपको नहीं देना है, लेकिन ये भी नहीं कि थोड़ा भी समय नहीं देना है, देना है। जैसे कि आपको ग्रामर थो, थोड़ा सा ग्रामर ठीक कर लेना है, आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हुआ, एंटोसाइनो एक एक आता है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन एक आता है, तो ऐसे कर कर ही तीन क्वेश्चन हो जाएगा, आइडियम फ्रेज कर कर एक क्वेश्चन आएगा, चार हो जाएगा, तो ऐसे कर कर पाँच से सात जो क्वेश्चन आते हैं वो आप आसानी से कर सकते हैं, fill in the blanks question आता है तो ऐसे कर सकते हैं, ठीक। तो ये आपका जो बेसिक इंग्लिश अगर होगा तो आप आराम से कर सकते हैं, बाकी प्रैक्टिस करते रहिएगा, मैं क्वेश्चन भी प्रैक्टिस आपको कराते रहूंगा। अब यहाँ पर आता है तीसरे नंबर पर गणित। देखिए गणित का जो क्वेश्चन आता है ये दस क्वेश्चन आता है और टोटली अर्थमेटिक्स का क्वेश्चन आता है, न कि ये दिया है जो इलेवेंथ ट्वेल्थ का Syllabus उसके अकॉर्डिंग आता है। पिछले साल भी आप एग्जाम दिए होंगे, उसमें आप देखे होंगे कि चारों शिफ्ट में जो क्वेश्चन हुआ है, मीन्स की बारह जनवरी को जो एग्जाम हुआ था और फिर आठ मार्च को जो एग्जाम हुआ था, चारों शिफ्ट में जो आया था ये मैथ का क्वेश्चन, वो साफ साफ क्वेश्चन जो था वो आपको अर्थमेटिक्स से क्वेश्चन था, न कि इलेवन ट्वेल्थ के मैथ से क्वेश्चन था। तो आपको टेंथ स्टैंडर्ड का अगर मैथ सही है तो आप वहां से देख सकते हैं। हाँ Syllabus में तो यह दिया है, लेकिन क्वेश्चन कभी नहीं वैसे पूछा हुआ है, क्वेश्चन मिस की कभी नहीं पूछा हुआ है। तो आपको क्या करना है, बस अपना अर्थमेटिक सुधार कर लेना है, दस क्वेश्चन वहां से आता है मैथ से। अब बात करते हैं इतिहास के, सबसे ज्यादा पोर्शन जो आता है क्वेश्चन इतिहास से आता है। इतिहास तीन भाग में डिवाइड है, बाकी ये इंग्लिश में सब बताया हुआ है कि मिस की टोटल अगर हम इसका जिस्ट आपको निकाल दें तो इतिहास को तीन भाग में डिवाइड कर कर प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक, तीन भाग में आपको पढ़ना है और यही सब आपको दिया हुआ है। अब यहाँ पर आपको ध्यान में देने वाला होगा कि इसमें वर्ल्ड हिस्ट्री भी दिया हुआ है, इंडियन हिस्ट्री भी दिया हुआ है, और इसमें ज्यादातर जो चैप्टर दिया है इसकी नाइन्टी फाइव परसेंट वो सभी एनसीईआरटी का चैप्टर है। तो मैं यही आपको बात बताना चाह रहा था कि आप तो लूसेंट का, लूसेंट को तो साथ साथ पढ़ते रहे हैं, लेकिन आपको क्या करना है, अब आपको एनसीईआरटी भी बेसिक देख लेना है। बेसिक एनसीईआरटी फ्री में मिल रहा है, आप देख सकते हैं, आप कभी भी डाउनलोड कर कर देख सकते हैं, फ्री में मिलता है एनसीईआरटी। और वहां से आप बेसिक अगर क्लियर कर लेते हैं तो इसका हर एक क्वेश्चन आप कर कर आएंगे आराम से, ठीक। क्योंकि आप देखे होंगे कुछ क्वेश्चन जो आया था पिछले साल का वर्ल्ड हिस्ट्री से, वो साफ साफ एनसीईआरटी से था। वैसे मैं आपको सारा क्वेश्चन मैं कराने वाला हूं, इसका आप ध्यान में रखिएगा, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हिस्ट्री समाप्त होता है, यहाँ से दस से बारह क्वेश्चन आते हैं हिस्ट्री का, इस बात को ध्यान में रखिएगा। फिर आता है भूगोल, आठ से दस क्वेश्चन भूगोल के आते हैं। भूगोल में तीन सेक्शन होता है, आपको मैं बता देता हूँ तीन सेक्शन में क्या होता है। एक सामान्य भूगोल होता है और एक वर्ल्ड ज्योग्राफी होता है, इसकी एक विश्व भूगोल होता है और एक भारत के भूगोल होता है। सबसे ज्यादा भारत के भूगोल से आते हैं, फिर आपको विश्व के भूगोल से क्वेश्चन आते हैं और फिर आपको सामान्य भूगोल से क्वेश्चन आते हैं। अगर हम देखें तो आठ से दस क्वेश्चन जो भूगोल के आते हैं वो आप सारा का सारा क्वेश्चन कहाँ से कर सकते हैं, तो लूसेंट से कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि और भी आपका पूरा हंड्रेड परसेंट तैयारी हो तो एनसीईआरटी का इलेवन ट्वेल्थ भी आप कर सकते हैं भूगोल का, ठीक। बाकी मैं ये सब कराने वाला हूँ, इस सभी का क्वेश्चन मैं कराने वाला हूँ, इस बात को ध्यान में रखिएगा।
यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद राजनीतिक शास्त्र आता है। राजनीतिक शास्त्र का क्वेश्चन आप देखिएगा, पिछले साल का कुछ टॉप कर दिया था क्वेश्चन, क्योंकि राजनीतिक शास्त्र में आप तो लूसेंट पढ़ते हैं, लेकिन इस बात ध्यान, ध्यान में रखिएगा, राजनीतिक शास्त्र में आपका संविधान तो आता ही है, जो कि लूसेंट में मात्र दिया है संविधान, लेकिन शासन के बारे में जो आप पढ़िएगा वो एनसीईआरटी आपको बेसिक पढ़ना पड़ेगा। इसके लिए आप इलेवन ट्वेल्थ का एनसीईआरटी जो है शासन के लिए संविधान और शासन का जो पढ़ना पड़ेगा आपको, एनसीईआरटी का इलेवन ट्वेल्थ पॉलिटिकल साइंस में आपको पढ़ना पड़ेगा। मैं क्या किया हूँ कि मैं टोटल का क्वेश्चन बना चुका हूँ, आपका सभी क्वेश्चन रेडी है, बस मैं आपको कल से वीडियो अपलोड करते रहूंगा और बस आपको क्या करना है, सरसरी निगाह से देखते रहना है, उसका आगे मैं जानकारी दूंगा। तो इसमें आपको सबसे बेस्ट बुक होगा लूसेंट और बाकी एनसीईआरटी बेसिक, ठीक, वहां से देख सकते हैं। फिर आपको आता है भौतिक विज्ञान, यहाँ साइंस का स्टार्ट होता है, साइंस से तीस से पैंतीस क्वेश्चन आ जाते हैं, कभी तीस कभी पैंतीस कभी बत्तीस। तो यहाँ पर एक एक्यूरेट मान लीजिए तीस क्वेश्चन आप मिलाकर रख सकते हैं। पर्यावरण अगर इसमें मिला देते हैं पर्यावरण परिस्थिति की तो पैंतीस क्वेश्चन हो जाता है, ठीक। तो ये अगर पर्यावरण परिस्थिति की एक तरह से साइंस का ही भाग है तो उसे भी मिला दीजिए, तो टोटल पैंतीस क्वेश्चन है। और यही सबसे निर्णायक भूमिका है, आप इसमें ही आपका होगा कि ये पैंतीस क्वेश्चन में आपको तीस क्वेश्चन कम से कम सही करना होगा, तभी आपका रैंक निकल पाएगा बाहर, तभी आप रिजल्ट दे पाएंगे, ठीक। अब इसमें क्या है, इसमें देखिएगा भौतिक विज्ञान में सब सेम वही है, गति है, आपको काइनेमेटिक्स है, वर्क एनर्जी पावर में इसकी आपको काम है, ऊर्जा है, पावर है, ये सभी वही है। इसके लिए मात्र आपको एक से दो बुक पढ़ना पड़ेगा। एक बुक में तो आपको लूसेंट का साइंस पढ़ना पड़ेगा और दूसरे में आपको एनसीईआरटी का थोड़ा बेसिक पढ़ना पड़ेगा। थोड़ा बेसिक के लिए आप नहीं पढ़ सकते तो मैं उसका क्वेश्चन कराऊंगा, चिंता मत कीजिएगा, लेकिन आप भी कोशिश कीजिएगा कि एनसीईआरटी का थोड़ा बेसिक पढ़ लें, ठीक, क्योंकि वहां से अगर क्वेश्चन आता है तो आपका छूट जाता है क्वेश्चन। मैं यही चाह रहा हूं कि आपका एक भी क्वेश्चन ना छूटे। और इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, ये सभी को पता है कि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है। निगेटिव मार्किंग नहीं होने का ये आपका लाभ पॉइंट यह है कि सौ में सौ क्वेश्चन आपको लगाना है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए उसके बाद आता है रसायन विज्ञान। रसायन विज्ञान में क्या है, रसायन विज्ञान में देखिएगा तो यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है वो थोड़ा हार्ड क्वेश्चन कर देता है। क्यों हार्ड क्वेश्चन कर देता है, हम लूसेंट पर ही पढ़ते हैं, लूसेंट को ही बार बार ध्यान में देते हैं, लेकिन एनसीईआरटी जो है ये हम भूल जाते हैं। कम से कम टेंथ और आपको इलेवेंथ का एनसीईआरटी है उसे थोड़ा सा बेसिक आपको देख लेना है। टेंथ का तो देखना ही है, इलेवेंथ का थोड़ा बेसिक आपको देख लेना है, वहीं से आपको क्वेश्चन बनता है, ठीक। और ये रसायन विज्ञान का जो जो चैप्टर है, चैप्टर पर ध्यान मत देखिए, चैप्टर पर ध्यान दीजिएगा तो आप कहिएगा बाप रे बाप कितना दिया हुआ, इतना कैसे पढ़ सकते हैं तीन महीना में। लेकिन चैप्टर पर ध्यान आपको नहीं देना है, आपको क्या देना है, अपनी रणनीति पर ध्यान देना है कि हम कैसे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करें और कैसे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन को प्रैक्टिस करें, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको विज्ञान, जीव विज्ञान आएगा, आप यहाँ से देखिए ये आपको जीव विज्ञान स्टार्ट होगा, नीचे की तरफ चलिएगा तो जीव विज्ञान देखिए, बायोलॉजी, बायोलॉजी देखिए सबसे ज्यादा अगर विज्ञान में पूछा जाए तो बायोलॉजी से क्वेश्चन आता है, उसके बाद भौतिक विज्ञान से, उसके बाद रसायन विज्ञान से क्वेश्चन आता है, ठीक। तो बायोलॉजी में भी वही है, बेसिक बायोलॉजी के लिए कोई बुक नहीं आपको पढ़ना है, एनसीईआरटी कोई नहीं बुक पढ़ना है, आपको मात्र लूसेंट पढ़ लेना है। लूसेंट का जो साइंस आता है, छोटा वाला आप देखे होंगे, मोटा साइंस आता है, वो मात्र पढ़ लेना है, आपका बायोलॉजी खत्म, क्योंकि उस उतना ही वहीं से सभी क्वेश्चन आता है। मैं आपको क्वेश्चन जब पिछले साल के कराऊंगा तो मैं पूरा चैप्टर बताऊंगा कि देखिए यहाँ से ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक। लास्ट में आपको इकोनॉमिक्स है, इकोनॉमिक्स में आपको क्या करना होगा, इकोनॉमिक्स में करंट से रिलेटेड जो भी बनता है वो देख लीजिएगा, और इसके लिए ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है, बस सोल्यूशन उठाइए और आगे का जो चार पाँच छः चैप्टर है आपको इकोनॉमिक्स का, मिस की इकोनॉमिक का, वो आपको देख लेना है, ठीक। तो उसके लिए बेसिक वही होगा। तो ये आपका Syllabus है। Syllabus में देखिए, देखिए Syllabus जब देखिएगा तो एक एक पॉइंट अगर पढ़ने लगते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, जिसमें आपको लगेगा कि अरे बाप रे इतना तो हम कर ही नहीं सकते।
इसलिए मैं आपको बता देता हूं कि ये बस डराने के लिए एक तरफ से Syllabus है। बाकी जो आठ साल से दस साल से एग्जाम हो रहा है उसको अगर question पेपर के एनालिसिस आप कीजिएगा तो आप भी समझ जाइएगा कि हाँ ये बस डराने के लिए ही Syllabus है, ये पूर्णतः जो है इलेवन ट्वेल्थ का Syllabus है, ठीक। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये Syllabus है और ये भारत का सबसे हार्ड Syllabus है। अगर पुलिस कांस्टेबल की बात किया जाए, पुलिस कांस्टेबल जो अलग अलग राज्यों में भर्ती होता है, ये भारत में सबसे बिहार का पुलिस कांस्टेबल जो है सबसे हार्ड Syllabus देता है और सबसे हार्ड कंपटीशन भी होता है। जितना हार्ड रिटन होता है उतना ही हार्ड इसका फिजिकल भी होता है और मेरिट जो बनता है फिजिकल पर ही बनता है। अब चलिए आगे मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिएगा तो Syllabus में आपको बता दिया, नियुक्ति की प्रक्रिया में देखिएगा तो आपके Syllabus के अकॉर्डिंग कितने question होंगे, जो जो इंटरमीडिएट लेवल का Syllabus दिया हुआ है, ऑब्जेक्टिव टाइप के question होंगे और टोटल सौ प्रश्न होंगे। सौ प्रश्न में आपको सौ अंकों का होगा, मीन्स कि एक प्रश्न पर एक अंक होगा और निगेटिव यहाँ पर कुछ नहीं है, मीन्स कि आपको सौ में सौ प्रश्न करना है। पिछले बार जो किए हैं लड़के क्या कि चोरी के चक्कर में इतना चोरी में संलग्न हो गए थे कि वो अस्सी से पचासी question तो चोरी कर लिए, लेकिन पंद्रह question छोड़ दिए। और अस्सी से पचासी question में चोरी तो किए हैं, इसमें कोई डाउट ही नहीं है, बहुत से लड़के चोरी किए हैं, लेकिन उसमें ऐसा नहीं है कि सभी चोरी करने वाले लड़के का रिजल्ट आ गया है। क्यों नहीं आया है ये भी मैं आपको उसी समय कारण बताया था कि जो आंसर शीट वायरल हुआ था उसमें पंद्रह से बीस question तक तो ऐसे ही गलत था। और जो लोग भी चोरी किए हैं ये जरूरी नहीं है कि वो सौ में सौ question बना चुके हैं, क्योंकि चोरी करने वाले के दिमाग में ये जरूर रहना रहता है कि डर रहता है, जो चोरी करेगा उसके दिमाग में डर रहेगा, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। मैं चोरी को कभी नहीं बढ़ावा देता हूं, मैं हरदम इसका खिलाफत करता हूं, क्योंकि इसमें जो पढ़ने वाले स्टूडेंट है चोरी जो करता है तो वो आगे निकल जाता है और पढ़ने वाले स्टूडेंट पीछे छूट जाते हैं। और अगर question हार्ड होता है तो उसमें सबसे ज़्यादा जो घाटा चला जाता है वो पढ़ने वाले स्टूडेंट का होता है। लेकिन अगर question ईजी रहता है और चोरी भी होता है तो उसमें पढ़ने वाले स्टूडेंट निकाल लेते हैं अपना एग्जाम आराम से, ठीक। लेकिन पिछले साल आप देखिएगा दो हज़ार उन्नीस वाला भर्ती जो कि इसी साल एग्जाम हुआ है उसका, आपको जनवरी में हुआ था और मार्च में हुआ था, उसमें बहुत बड़े स्तर पर धांधली हुआ था। उस धांधली को कैसे रोका जाएगा वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। हम ही आप कोशिश कर रोक सकते हैं, क्योंकि तैयारी आप कर रहे हैं, तैयारी हम करवा रहे हैं, तो ये दोनों का भूमिका होगा इसको रोकने के लिए। आगे चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपका मैंने टोटल बताया विषय उसमें फिर से मैं आपको बता दूं कि भारत के इतिहास और विश्व के इतिहास दोनों आपको पढ़ना होगा। विश्व के इतिहास जो थोड़ा लिमिट पढ़ना होगा, लेकिन भारत के इतिहास में तीनों सेक्शन आपको प्राचीन से लेकर आधुनिक तक, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक, ठीक। फिर भारत के और विश्व के भूगोल ये देखना होगा यहाँ से। फिर संविधान और शासन, संविधान इसके साथ शासन भी देखना होगा। संविधान तो आप पढ़ लेते हैं लूसेंट से, लेकिन शासन व्यवस्था आपको देखना होगा जो कि एनसीईआरटी का मुख्य भूमिका होगा उसमें। अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था के लिए आपको सिर्फ आपको लूसेंट पढ़ना है और कोई बुक नहीं है। विविध, विविध आपको बड़ा इग्नोर लोग कर देते हैं विविध को, ठीक। अभी जो नया नया एडिशन आया है आपको लूसेंट का दो हज़ार बीस में एडिशन आया, उस बुक को खरीद लीजिए, उसमें अच्छा विविध दिया है, आपको अपडेट कर दिया है, वो देख लीजिएगा, ठीक। अब हम बात आगे करते हैं जीव विज्ञान का बात। जीव विज्ञान जो है, जीव विज्ञान में सबसे ज्यादा question आता है, उसके बाद भौतिक विज्ञान और उसके बाद रसायन विज्ञान। इसके लिए मैं बुक आपको बताऊंगा कौन सा बुक आपका सबसे बेहतर रहेगा। पर्यावरण परिस्थितिकी से पांच से सात question आते हैं, इसे नहीं इग्नोर करना है। और सामान्य हिंदी से आपको आठ से दस question आते हैं, इंग्लिश से आपको पांच से सात question आते हैं, ठीक। इसमें वेरी करते रहता है, अगर हिंदी का question दस हुआ तो इंग्लिश का पांच हो जाएगा, हिंदी का question आठ हुआ तो इंग्लिश का सात हो जाएगा, ऐसे ये वेरी करते रहता है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए मैथ का जो question होता है ये ऑलवेज दस question आता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं, आपका Book List क्या होना चाहिए। सबसे प्राइमरी Book List जो होना चाहिए, जो बार बार मैं बताता हूं, आपके पास लूसेंट होना चाहिए, क्योंकि स्टैटिक्स पोर्शन ज्यादा से ज्यादा यहीं से क्लियर होगा। फिर आपका मैथ वाले के लिए मात्र आपको क्या होना चाहिए, अंकगणित होना चाहिए, जो नवीन अंकगणित जो है आपको आर एस अग्रवाल या जिसका भी आप पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं। फिर आपको एक साइंस के लिए आपके सबसे बेस्ट बुक है जो समान विज्ञान है लूसेंट का, वो होना चाहिए। अगर करेंट भी आप करना चाहते हैं, क्योंकि तीन से चार ही क्वेश्चन करेंट का आता है, तो ये आपको दृष्टि का आप ले लीजिएगा, सबसे बेस्ट, बेस्ट माना जाता है। साल भर पीछे का ले लीजिएगा, आप आराम से कर लीजिएगा। 2020 वाला ले लीजिएगा, सारा प्रश्न कर दीजिएगा, ठीक, क्योंकि 2020 में ही पिछले बार भी जो एग्जाम था 2019 वाला 2020 में ही हुआ है, तो 2020 वाला सारा आप ले लीजिएगा। मार्च 21 को आपका एग्जाम है, पर जनवरी का भी आप कुछ करंट अफेयर देख लीजिएगा, आपका हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये सभी बुक के साथ आपको क्या करना है कि कुछ आपका बेसिक जो क्लियर करना है वो आपको एनसीईआरटी से भी पढ़ना है। इलेवन ट्वेल्थ का आपका Syllabus तो साफ है इलेवन ट्वेल्थ का, लेकिन आपको क्या करना है बेसिक का इलेवंथ जरूर पढ़ लेना है, ठीक, क्योंकि वहां से क्वेश्चन हम देखे हैं पिछले साल बहुत ज्यादा जो क्वेश्चन है वो बेसिक आया है वहीं से। वर्ल्ड हिस्ट्री से लोग नहीं पढ़कर गए थे, वर्ल्ड हिस्ट्री मैं बार बार बोलते रह गया था पढ़िए पढ़िए पढ़िए, वहां से क्वेश्चन आया है और वो भी काफी अंदर का क्वेश्चन पूछा हुआ है, वो कहाँ से, तो एनसीईआरटी से पूछा हुआ है, इलेवंथ का एनसीईआरटी से, ठीक। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको क्या उपलब्ध कराऊंगा, क्योंकि मेरा भी तो कुछ भूमिका बनेगा ना आपके एग्जाम में, तो मेरा ये भूमिका है कि जो भी है यहाँ से लूसेंट और प्लस एनसीईआरटी बुक, दोनों बुक के मिला के जो निचोड़ क्वेश्चन बन रहा है और जो थ्योरी होगा, क्वेश्चन के साथ थ्योरी भी मैं क्लियर कराते चलूंगा, क्वेश्चन के साथ जब सोल्यूशन बताऊंगा तो उसके साथ मैं आपको कराते चलूंगा। तो एनसीईआरटी बुक का और लूसेंट का निचोड़ जीके मैं आपको कराने वाला हूं सब्जेक्ट वाइज। यहां पर देख सकते हैं भारत और विश्व के इतिहास से मैं आपको भारत के इतिहास से 500 क्वेश्चन कराऊंगा और विश्व इतिहास के आपको 100 प्रश्न कराऊंगा। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन होगा वो लूसेंट से भी होगा और जो होगा लूसेंट के पूरा निचोड़ से, और आपको कहाँ से होगा एनसीईआरटी बुक भी होगा। तो दोनों तीनों मैं पढ़कर आपको क्वेश्चन तैयार कर चुका हूँ, भले ही क्वेश्चन ये सब तैयार है, ठीक। पिछले साल भी मैं क्वेश्चन कराया था दरोगा कैंडिडेट को, ठीक, उसका लाभ काफी भी हुआ था उन लोगों के एग्जाम में। अब यहां पर देखिए भारत और विश्व के भूगोल से पांच पचास माफ कीजिएगा पांच सौ प्रश्न मैं कराऊंगा, एमसीक्यू के रूप में होगा, आपको डेली कल से क्वेश्चन मिलने शुरू हो जाएगा सौ सौ क्वेश्चन, इस बात को ध्यान में रखिएगा। संविधान और शासन से जो क्वेश्चन होगा वो भी पांच सौ मैं क्वेश्चन आपको कराने वाला हूं, लगभग तीन सौ से चार सौ संविधान से क्वेश्चन होगा और सौ को जो क्वेश्चन होगा वो शासन से क्वेश्चन होगा। अर्थव्यवस्था से आपको 200 क्वेश्चन होगा, जो अर्थव्यवस्था है वहां से 200 क्वेश्चन होगा। विविध मिसलिनियस से आपका 200 क्वेश्चन होगा, मिसलिनियस बार बार आप इग्नोर कर जाते हैं, 10 से 15 क्वेश्चन यहाँ से आता है तो मिसलिनियस से 200 क्वेश्चन होगा जो एमसीक्यू होगा। जीव विज्ञान से आपको 300 क्वेश्चन होंगे जिसमें मुख्य भूमिका लूसेंट का होगा और उसके बाद बेसिक एनसीईआरटी का होगा, ठीक। अब यहाँ पर भौतिक विज्ञान से भी 300 क्वेश्चन होंगे जो कि एमसीक्यू मैं आपको कराने वाला हूँ। रसायन विज्ञान से 200 प्रश्न कराने वाला हूँ, ये आपको ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पर परिस्थितिकी पर्यावरण से डेढ़ सौ प्रश्न कराने वाला हूँ, क्योंकि 4 से 5 क्वेश्चन यहाँ से भी आता है। सामान्य हिंदी से 400 प्रश्न कराने वाला हूँ। सामान्य हिंदी से 400 प्रश्न कराने का मतलब है कि आपका सामान्य हिंदी में एकदम जाइएगा, पूरा का पूरा सही क्वेश्चन लगा कराइएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। और ये सभी मैं कराने वाला हूँ। इसके साथ साथ क्या कराने वाला हूँ कि इसके साथ साथ Syllabus के अनुसार जो सेट तैयार किया जाएगा या तैयार किया जा रहा है, तीस फुल मॉक टेस्ट मैं आपको कराने वाला हूँ आपकी यूट्यूब पर, तीस फुल मॉक टेस्ट इक्कीस मार्च से पहले, ठीक। पचास मिनी मॉक टेस्ट जो कि बीस से पच्चीस क्वेश्चन होगा एक मिनी मॉक टेस्ट में, पचास मिनी मॉक टेस्ट मैं कराने वाला हूं, वो भी बहुत महत्वपूर्ण होगा, सॉल्यूशन के साथ ये सभी कराऊंगा। साथ में मैं पच्चीस सौ वन लीनियर क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराऊंगा, वन लीनियर के माध्यम से पच्चीस सौ क्वेश्चन कराऊंगा टोटल, जो भी महत्वपूर्ण है जिसे आप रिवीजन जल्दी जल्दी कर सकते हैं। तथा सरप्राइज टेस्ट, सरप्राइज टेस्ट ये सबसे विशेषता है Study Mood का कि सरप्राइज टेस्ट मैं कभी भी ले सकता हूँ, जिसकी जब भी संडे पड़ता है उस समय मैं आपको सरप्राइज टेस्ट ले सकता हूँ। जिसकी इसमें कितना होता है तो पच्चीस से तीस क्वेश्चन होता है और इसमें आपको पता चलता है कि आप कितने तैयार हो चुके हैं। तो ये सरप्राइज टेस्ट पच्चीस में कराने वाला हूँ, ये टोटल मैं कराने वाला हूँ। अब आगे चलते हैं, यहाँ पर मैं आपको बता दूं Cut Off और Safe Score. बार बार लोग पूछते हैं कि सर इस बार तो Cut Off काफी हाई जाएगा क्योंकि काफी ज्यादा लोग फॉर्म भरेंगे। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा कि लॉकडाउन लागू हुआ है, काफी लोग घर पर आ चुके हैं, ठीक। और इस बार नौकरी का अभी अहमियत पता चल रहा है कि सरकारी नौकरी क्या होता है, ठीक। इस बार जैसे दरोगा में लगभग आठ लाख, पिछले बार कितने फॉर्म भरे थे, पांच लाख फॉर्म भरे थे, इसकी पांच लाख स्टूडेंट अपीयर हुए थे। इस बार अनुमान लगाया जा रहा है कि बिहार दरोगा में आठ लाख, जबकि सीटों की संख्या कम किया गया है। वैसे ही बिहार पुलिस कांस्टेबल में भी सीटों की संख्या तो कम किया गया है, लेकिन फॉर्म देखिएगा पिछले बार साढ़े दस लाख जो लड़के बैठे थे, इस बार भी लगभग लगभग दस से ग्यारह लाख लड़के जरूर भरेंगे, क्योंकि आठ साढ़े आठ हजार सीटों की संख्या है, कम कर दिया गया है, लेकिन लड़कों और लड़की की संख्या उतना ही होगा क्योंकि इसका काफी ज्यादा क्रेज है और काफी ज्यादा डिमांड भी है। अब मेल देखिए, मेल कैटेगरी में आपका क्या, आपकी आपकी क्या रणनीति होनी चाहिए मेल कैटेगरी में कि पचहत्तर से अस्सी तो आपको आराम से हर सेट में आना चाहिए, तो पचहत्तर से अस्सी आपका ये टारगेट रहना चाहिए। फीमेल कैंडिडेट का क्या टारगेट रहना चाहिए, तो साठ से पैंसठ इनका टारगेट रहना चाहिए कभी भी कि इतना आपको हर सेट में आना ही आना चाहिए, ये आपका टारगेट रहना चाहिए, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। अभी इसको आप Cut Off मानकर चलिए कि आपका हर सेट जो है ये पचहत्तर से अस्सी, अगर कहीं आपका अगर कम हो रहा है, मान लीजिए कहीं लगता है कि हमने क्वेश्चन कम किया है, तो उस सेक्शन को मजबूत कीजिए, या जिस सेक्शन में क्वेश्चन गलत हो रहा है उस सेक्शन को मजबूत कीजिए। इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है तो सभी के सभी क्वेश्चन आपको लगाना होगा। टारगेट के देखिए, टारगेट आपके क्या होनी चाहिए सभी मेल और फीमेल का, कि कभी भी 80 प्रश्न का आपका टारगेट होना चाहिए। एग्जाम हॉल में 80 प्रश्न का आपका टारगेट होना चाहिए कि कभी भी हम जाएं इधर से तैयारी कर कर, अभी भी आपके पास तीन महीना है तो 80 प्लस क्वेश्चन आराम से कर कर आए, ना कि चोरी करना है ना ही कुछ करना है, बस इधर से इतना तैयारी कर कर जाना है कि अस्सी प्लस क्वेश्चन कर कर आए, ठीक। इतना अगर क्वेश्चन कर देते हैं तो कोई माई का लाल नहीं है जो आपका रिजल्ट नहीं देगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब आगे चलते हैं कि पेपर लीक होगा तो क्या करेंगे हम लोग, पेपर लुक लीक होगा तो क्या करेंगे। अब यहां पर देखिए, पेपर लीक होगा तो कैसे पेपर लीक होता है, पेपर लीक कौन कर, चोरी कौन करता है, ये सबसे बड़ा सवाल आता है, चोरी कौन करता है। चोरी हमारे और आपके बीच के ही लोग करते हैं और हम उसे देखते हैं। इस ये किसका भर्ती है, ये पुलिस का भर्ती है। जब पुलिस में जाने से पहले ही आपको डर लग रहा है तो आप सही नहीं है पुलिस में जाने से पहले। अब अब आपको लगेगा, थोड़ा दुख लगेगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा कि एक इंसान अगर हम चाहें तो हम कुछ नहीं कर सकते और ऐसे हमारे जैसे दस इंसान भी कुछ नहीं कर सकते जब तक आपका सहयोग ना मिले, जब तक पढ़ने वाले लड़के का सहयोग ना मिले, जब तक जो ईमानदारी से तैयारी करे उनका सहयोग ना मिले, तब तक ये चोरी करने वाले का रिजल्ट बार बार आते रहेगा और सरकार भी इसमें कुछ नहीं कर पाएगा। अब इसमें आप क्या कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं, इसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि सबसे पहले ये ईमेल I D C S B C का आप याद कर लीजिए, ये है आपका ईमेल I D C S B C का, ठीक। इसे लिख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा, ठीक। कभी भी आपको लगे कि आपका बगल वाला, या कभी भी लगे कि आपके, सबसे पहले यहाँ से मैं शुरुआत करता हूँ, ये अगर लगे आपका कि आपके बगल वाला अगर चोरी कर रहा है तो आपको क्या करना है, चुपचाप उठना है और जाकर ऑफिस में बोल देना है। अगर ऑफिस में कोई कार्रवाई नहीं किया जा रहा है तो आपको एक बात को ध्यान में रखना है कि आपको बाहर निकल जाना है और बाहर होते हैं जांच करने वाले, उनसे जाकर शिकायत करना है। अगर वो भी नहीं शिकायत सुनते हैं तो आपको सीधे क्या करना है कि अपने जो साथ में आपके आए होंगे उनको ये खबर करना है। उनको कैसे तो बाहर निकलिएगा, या ये एग्जाम छोड़ सकते हैं तो छोड़ दीजिएगा, लेकिन मैं बोलूँगा नहीं छोड़ने के लिए। बाहर जो होंगे उनको इशारा कर दीजिएगा, वो जाके बगल के थाने में शिकायत कर सकते हैं कि देखिए इस सेंटर पर बहुत बड़े मात्रा में धांधली हो रही है। बाकी मैं क्या करूँगा कि आप लोगों को मीडिया चैनल जो बिहार में अभी भी बड़े बड़े मीडिया चैनल है, सबका मैं नंबर उपलब्ध कराऊंगा, जहां पर आप व्हाट्सएप से माध्यम से बात कर सकते हैं। कॉल के माध्यम से तो आप बात नहीं कर सकते हैं क्योंकि कॉल सभी का नहीं उठाते हैं। आपको मैं व्हाट्सएप नंबर दूंगा और वहां पर अगर चोरी होता है तो डायरेक्ट वो पेपर जो आपके पास आया है या आपके बगल वाला चोरी कर रहा है वो डायरेक्ट आप उसका शिकायत कर सकते हैं, ठीक। फिर इसमें और एक भूमिका मैं आपको बता दूं, ये अगर आपको हार्ड लग रहा है तो सबसे मस्त है कि अगर आपको लगा कि आपके बगल वाला के पास पेपर आया है तो आप सीधे क्या कीजिएगा, थोड़े आपको उससे छल से आपके पास पेपर मंगवा लीजिएगा और वो सीधे क्या कर दीजिएगा, विद इन टाइम रहते, मान लीजिए कि दस से बारह बजे तक एग्जाम है, दस से बारह बजे तक एग्जाम है, तो इसी टाइम में आपको पेपर भेजना है। इस बात को ध्यान में रखिए। इससे पहले अगर आ गया है तो पहले भेज सकते हैं, लेकिन पेपर आपको टाइमिंग के बाद अगर भेजते हैं CSBC को, ईमेल आईडी को, तो आपका एविडेंस नहीं होगा। मैं ये सुप्रीम कोर्ट के आपको वकील से भी बात कर कर और पूरे एक्सपीरियंस के साथ मैं आपको बात कर कर बता रहा हूं, यही एकमात्र आपके पास एविडेंस होगा जो कि सॉफ्टवेयर में होगा कि जो कि आप CSBC को टाइम से पहले मेल कर चुके हैं कि पेपर आउट हो चुका है। और ये जो एविडेंस होगा, इस एविडेंस के आगे CSBC हार मान जाएगा और फिर से उसको एग्जाम कराना होगा, नहीं तो वो सेंटर का पूरा एग्जाम रद्द करना पड़ेगा। इसे मैं बार बार आपको बोल रहा हूं कि इसको इग्नोर मत कीजिएगा, इसे छोटा में मत लीजिएगा। फिर दूसरे पर मैं आपको बताता हूं कि कुछ जो मीडिया चैनल है उसका मैं नंबर आपको उपलब्ध कराऊंगा। अब आपकी क्या भूमिका होगी कि अगर अगर लगे कि आपके बगल वाला, देखिए इस बार सोशल डिस्टेंसिंग का मेंटेन किया जाएगा, क्योंकि आपको एक बेंच पर एक लड़के को बैठाया जाएगा एग्जाम में, क्योंकि उस समय तक कोरोना वायरस का प्रकोप रहेगा, ठीक, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो सोशल डिस्टेंसिंग का मेंटेन किया जाएगा। हो सके तो जो एग्जाम आपका पड़ेगा वो आपके डिस्ट्रिक्ट में पड़ सकता है, क्योंकि पिछले बार आप देखे होंगे दो हज़ार उन्नीस वाला जो छीछा लेदर हुआ था, अदर स्टे जो जिले में दे दिया था, डिस्ट्रिक्ट में दे दिया था, उसके चलते परिवहन सही व्यवस्था में नहीं था। लेकिन CSBC ये भी कोशिश करेगा कि जितना एग्जाम अच्छे से अच्छे तरीका से लिया जा सके, ठीक, क्योंकि CSBC से ये भी शिकायत किया गया है कि आप जितना हो सके, अगर हो सके तो जैमर का इस्तेमाल करें और हो सके तो इसका व्यवस्था करें कि सुरक्षा के अकॉर्डिंग आपको सभी लड़के इधर से उधर एग्जाम देने जा सकें। अगर वैसा नहीं है तो आपको अपने डिस्ट्रिक्ट में एग्जाम दीजिए, लेकिन डिस्ट्रिक्ट में एग्जाम देने के बाद देना होगा तो आपको उतना सुरक्षा व्यवस्था भी करना होगा कि पेपर आउट नहीं हो, यह भी शिकायत किया गया है। अगर आपका कोई नहीं सुनता है और आपको पता है कि भयंकर चोरी हो रहा है और आपके पास एविडेंस है तो आप बगल के थाने में अपने गार्जियन के साथ या खुद के साथ जाकर शिकायत लिखवा सकते हैं और आपको कोई कुछ नहीं बोलेगा, ना आपके पास पैसा कोई मांगेगा और ना ही आपको कोई जिम्मेदार ठहराएगा। बस आपका जो एविडेंस होगा वो एक आपको एप्लीकेशन लिखना है और एप्लीकेशन के साथ आपको सौंप देना है और उसका फोटो जो होगा वो अपने मोबाइल में कैद कर लेना है या उसका टू कॉपी करा लेना है। ये सबसे भयंकर आपको एविडेंस होगा। फिर आप देखिए कि झुक जाएगा CSBC अगर चोरी होता है तो। बस जितना मैंने बताया उसको ध्यान में रखना होगा। अगर तैयारी आप मन से कर रहे हैं, पूरे दिल से कर रहे हैं, तो इतना तो काम आप करेंगे ही कि चोरों को नहीं आने देंगे पुलिस में। अगर चोर आ गए पुलिस में तो समझिए कि पुलिस का काम खत्म हो जाएगा। और अभी से आपकी पुलिस की भूमिका बन जाती है कि जब भी चोरी होगा या जब भी कोई चोरी की बात करेगा तो आपको सबसे पहले बताना होगा, ठीक।
यहाँ पर चोरी तो चो-, चोर जो है चोरी करेंगे, लेकिन पुलिस का क्या काम होता है, उनके चोरी को रोकना होता है, उनके मन में डर पैदा करना होता है, वही आपका काम है। अगर पुलिस भर्ती है तो पुलिस भर्ती है, अगर इसमें जान रहे, जा रहे हैं तो अभी से आपको चोरों को पकड़ने का तरीका आ जाना होगा। और ये तो सबसे बेसिक है, अगर यहाँ पर ही आपको चोर आउट कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, चोर को ही आउट करना होगा, तभी आप अंदर जा सकते हैं, ठीक। तो ये करना होगा, नहीं तो पिछले बार की तरह फिर Cut Off बढ़ जाएगा। इसमें महत्वपूर्ण भूमिका उन लोगों का भी होगा जो बड़े-बड़े यूट्यूबर हैं, जो आपको बिहार में चलाते हैं। इस बार सभी लोग एक्टिव रहेंगे, सभी लोग ग्रुप में रहेंगे और सभी लोग इसका विरोध करेंगे अगर चोरी होता है तो। और इसके साथ मीडिया चैनल वाले के साथ भी बात हो चुका है, इस बात को आप अच्छे से रहिएगा, बढ़िया से तैयारी कीजिए, कोई डाउट नहीं है, बढ़िया से तैयारी कीजिए, बस मन लगाकर तैयारी कीजिए, कहीं से भी तैयारी कीजिए। Study Mood से तैयारी करना है मॉडर्न मूड से तैयारी कीजिए, घर से तैयारी करना है घर से तैयारी कीजिए, अपने बुक से तैयारी करना है अपने बुक से तैयारी कीजिए, लेकिन वीडियो एक से दो घंटा से ज़्यादा मत देखिए। मैं आपको बता रहा हूँ, किसी का वीडियो हो, मेरा वीडियो या किसी का, एक से दो घंटा से ज़्यादा वीडियो देखिएगा तो बुक पढ़ने में मन फिर बाद में खत्म हो जाता है, तो ज़्यादा बुक्स बुक ही पढ़िए। अब आगे मैं आपको बता देता हूँ, ये देखिए ये आपका भर्ती है जीरो पाँच दो हज़ार बीस, यहाँ पर आप देख सकते हैं जीरो पाँच दो हज़ार बीस है। ये जो भर्ती है यहाँ पर आठ हज़ार चार सौ पंद्रह सीट है, यहाँ पर देख सकते हैं टोटल जो सीट की संख्या है आठ हज़ार चार सौ पंद्रह है। और इतना कम सीट है, लेकिन लड़कों की संख्या आप देखिएगा फॉर्म काफ़ी लोग डालेंगे क्योंकि इसका क्रेज ज़्यादा है और लोग काफ़ी बेरोजगार भी हैं और बिहार में बहुत ये कम भर्ती है, लगभग दो हज़ार के करीब कम भर्ती ये दिया गया है। लेकिन ये जो दो हज़ार के लगभग पोस्ट है ये सभी ड्राइवर में चले गए हैं। अब आपको क्या करना है कि इस एग्जाम की तैयारी करना है, मन से तैयारी करना है, पूरे जोर शोर से तैयारी करना है और इसमें मैं भी आपको हेल्प करते रहूँगा, समय टू समय जानकारी देते रहूँगा। और आपकी Study Plan ऐसा होना चाहिए कि डेली छः से आठ घंटे अभी से आप देने स्टार्ट कर दें और जो सब्जेक्ट में कमजोर है उसे मजबूत कीजिए और जो मजबूत सब्जेक्ट है उसे बार बार रिवीजन कीजिए, ठीक। ये आपकी स्ट्रेटजी होना चाहिए। मन लगाकर तैयारी कीजिए। अगर कोई भी मन में डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। कुछ मैं आपको जानकारी दे दूँ कि अगर फॉरेस्ट गार्ड की आप तैयारी करते हैं, फॉरेस्टर की तैयारी करते हैं, तो उसके लिए पेड कोर्स एग्जाम्स टुडे चला रहा है, वहाँ से आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बारे में मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। अगर आप फॉरेस्टर वनपाल के लिए टेस्ट लगाना चाहते हैं तो ये पेड कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इस पर दस फुल मॉक टेस्ट आपको मिलेगा मात्र सौ रुपया में, जो कि इसमें ऑप्शनल भी रहेगा। आप बायोलॉजी का क्वेश्चन लगाना चाहते हैं तो बायोलॉजी का और मैथ का लगाना चाहते हैं तो मैथ का लगा सकते हैं। अगर कोई फॉरेस्ट गार्ड के लिए टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं तो ओनली उनचास रुपया में दस सेट आपको मिलेगा फॉरेस्ट गार्ड का। और इसमें टोटल फुल मॉक टेस्ट होगा, जैसे कि हंड्रेड क्वेश्चन होगा, एक सौ बीस मिनट होंगे, नेगेटिव भी वन थर्ड होगा और रैंक आपको बताएगा, साथ में आपका मार्क्स भी शो करेगा और जो क्वेश्चन गलत है उसका आंसर भी आप देख सकते हैं और उसका सोल्यूशन भी देख सकते हैं, ठीक। तो ये सभी सुविधा आपको मिलेगा एक ही जगह। इसके लिए आपको एग्जाम्स टुडे आपको ऐप्स डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर में जाकर, और ये बिहार एग्जाम्स स्पेशल पर आपको आना पड़ेगा। और इस पर जब आइएगा डाउनलोड कर कर तो यहाँ पर देखिए ये बिहार दरोगा के लिए आप भी यहाँ से सेट लगा सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट सेट है, यहाँ से लगा सकते हैं। बिहार फॉरेस्ट गार्ड और बिहार फॉरेस्टर दोनों का यहाँ से क्लिक कीजिएगा तो ऐसे कर कर खुल कर आएगा। अगर फ्री वाला लगाना चाहते हैं तो यहाँ से लगा लीजिएगा बिहार फॉरेस्टर के लिए और फॉरेस्ट गार्ड के लिए यहाँ से। और अगर पेड लगाना चाहते हैं तो पेड यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं, जो मैंने आपको प्राइस बताया। बहुत ही अच्छा टेस्ट है, बहुत अच्छा टीचर द्वारा ये टेस्ट तैयार किया गया है। अगर आप लगाना चाहते हैं, इच्छुक है तो लगा लीजिएगा। सबसे पहले ये जो टेस्ट है ये लगा लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि ये टेस्ट आप खरीदना चाहेंगे तो खरीद लीजिएगा, नहीं खरीदना है तो मत खरीदिएगा, ठीक। तो आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है।
जाते जाते एक क्वेश्चन के साथ मैं आपको छोड़ जाता हूं कि किस ग्रह को संदर्भ का देवता कहा जाता है। ये आपको बताना है कि किस ग्रह को संदर्भ का देवता कहा जाता है। कमेंट बॉक्स में लिखिए, आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है, ऑप्शन भी लिख सकते हैं और ऑप्शन के साथ साथ आंसर लिखिएगा। जैसे ए लिखिएगा तो ए के साथ बुध लिखना होगा, बी लिखिएगा तो बी के साथ शुक्र लिखना होगा, सी लिखना होगा तो सी के साथ पृथ्वी और डी लिखना होगा तो डी के साथ शनि। तो मैं देखता हूँ कि आपकी तैयारी कैसा है और ये बताइए कि किस ग्रह को संदर्भ का देवता कहा जाता है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी मन में डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।